Hello friends, all exam preparation channel में बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि barc U D C level two में ऐसे भी आने वाले हैं। सो मैं आपको ऐसे कराऊंगा। सो बिफोर we begin, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें एंड बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि जब भी नया वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड हो जाए instantly. Okay friends, and Telegram channel को भी ज्वाइन कर लें ताकि जब भी मैं ऐसे कराऊंगा तो उनकी जो पी डी एफ्स है वो आपको जल्दी जल्दी प्रोवाइड हो जाए टेलीग्राम चैनल पे। सो, आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। So friends, let's start. So today we have a topic on online education. So here we begin. So friends, so आपको पता है कि पेंडेमिक चल रहा है। सो, उसके कारण क्या हुआ, ड्यू टू this, उसके कारण क्या हुआ कि जो पेंडेमिक के कारण अब सारी जो पढ़ाई है वो ऑनलाइन हो चुकी है। सो, आज उसी के बारे में टॉपिक लेके आया हूँ मैं। यह आपके लिए barc U D C level two में ऐसे ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो, आप इसको याद कर लेना और बार बार प्रैक्टिस भी कर लेना। सो, देखते हैं। सो, आपको पता है education is an important part of our life. It can either make us or break us. तो आपको पता होना चाहिए कि एजुकेशन क्या है, एक एसेंशियल पार्ट है our life का, हमारी ज़िंदगी का एक एसेंशियल पार्ट है। ओके, ये it can, जो ये अपने को बना भी सकता है, it can either make us or break us. ये आपको तोड़ भी सकता है, ये आपको बना भी सकता है, ठीक है। In the future depending on the careers we choose, like जो भी अपने फ्यूचर्स, जो अपने कैरियर अपने फ्यूचर में चूज़ करेंगे, like either we choose, we will choose what science and you know arts, so like that. So आपको क्या है कि जो भी अपने कैरियर चूज़ किया, अगर वो अपने को इंटरेस्ट नहीं है उसमें, तो it will, ये कहाँ कहाँ इसका मतलब क्या हुआ कि वो अपने को ब्रेक कर देगा। अगर जो अपना सब्जेक्ट चूज़ कर रहे हैं वो अपने लिए इंटरेस्ट है, जो अपने को उसको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है उसमें, अपने सब्जेक्ट को उसमें, सो उससे क्या होगा कि it can either make us or break us. आपको समझ में आ गया ना? चलो आगे देखते हैं। So online education involves an electronic mode of learning and teaching. ये क्या online education का इन्वॉल्व्स है इलेक्ट्रॉनिक मोड, जो सारी चीज़ें हैं, जो सारी स्टडी होगी वो ऑनलाइन के थ्रू होगी, इलेक्ट्रॉनिक के मीडियम से होगी, ठीक है। So education occurs outside the classroom. आपको पता है कि क्लासरूम में तो online education होगी नहीं, ये आउटसाइड the classroom होगी, लाइक अपने घर पे बैठ के, होम पे बैठ के अपने पढ़ाई कर सकते हैं लैप लैपटॉप में हैं। सो, ये जो क्या है, इससे एजुकेशन यहाँ कहाँ पे आउटसाइड the classroom होगी through digital platform. Okay, through digital platforms it enable students to acquire education experience through technology. So उससे क्या होगा कि अपने ऑनलाइन पढ़ेंगे, सो उससे क्या होगा कि जो एजुकेशन एक्सपीरियंस है वो टेक्नोलॉजी के थ्रू आएगी, you know technology के through. Okay, so online education be delivered in the form of text, animation, audio, video and images. अब आपको पता है कि आपको टीचर पढ़ाएंगे online education online online के थ्रू, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू। सो उससे क्या होगा, अपने को टेक्स्ट, एनिमेशन, ऑडियो, वीडियो उसके मीडियम माध्यम से अपने को सब चीज़ें समझ में आएगी। Okay, लाइक बायोलॉजी है तो उसमें जो डायग्राम होते हैं वो सेल्स लाइक टिश्यू, सो वो डायग्राम के फॉर्म में अपने को समझ समझ में आएगा online education through. So easily understand होगा और दिमाग में भी रहेगा। ओके, नेक्स्ट वन देखते हैं, the COVID nineteen has resulted in closure of schools all across the world. अब आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन आ चुका है, ओके, आ गया है। ये जो पेंडेमिक है इसके कारण क्या हुआ, जितने भी स्कूल्स हैं, जितने भी कॉलेजेस हैं, जितने भी you know schools colleges all across the world, वो सारे शट डाउन हो गए, वो बंद हो चुके हैं। इसके कारण के ऑनलाइन जो एजुकेशन है उसका इमर्ज हो चुका है, इमर्ज आ गया है, वो आ चुका online education, ठीक है। सो इससे क्या हुआ, ग्लोबली देखते हैं, globally over one point two billion childrens are out of the classroom. It means जो वन पॉइंट टू बिलियन चिल्ड्रंस हैं वो are out are out of the classroom. इसका मतलब क्या है कि वो क्लासरूम में नहीं जा रहे, इसका मतलब शटडाउन हो गया ना, शटडाउन हो गया तो क्लासरूम में कोई पढ़ेगा नहीं, वो सब ऑनलाइन पढ़ेंगे। सो सारी जो एजुकेशन है वो ऑनलाइन में कन्वर्ट हो चुकी है। So as a result education has change drastically with the rise of e learning. So जो एजुकेशन है वो सडनली मूव ऑन हो गई है, शिफ्ट हो गई किसमें, ऑफलाइन से ऑनलाइन में मूव मूव हो चुकी है ना education. So whereby teaching is undertaken on digital platform. तो जितने भी टीचर्स हैं उनकी टीचिंग कहाँ होने लगी, online education online प्लेटफॉर्म पे होने लगी। So research suggest that online learning has increase retention of information, take less time. अब आपको पता है कि लाइक क्लासरूम में तो वहाँ पे टीचर डिले भी हो सकता है, ओके, एंड बहुत सारा क्राउड होता है, तो उससे क्या होता है कि अपने को चीज़ें भी इतनी समझ में नहीं आती, डिस्ट्रैक्शन होता है। बट ये याद रखना कि जो ऑनलाइन ऑनलाइन जो ऑनलाइन अपने पढ़ेंगे एजुकेशन में, उसमें आपको चीज़ें जल्दी याद हो जाएगी, क्योंकि विजुअल्स ग्राफिक्स से थ्रू अपने पढ़ेंगे इसको तो ज़्यादातर दिमाग में रिटेन रहेगी। रिटेन मतलब क्या हुआ, ज़्यादातर देर तक दिमाग में रहेगी और टाइम भी कम लगेगा, ठीक है। और world wide there are currently more than one point two billion children in one eighty six countries affected by schools closure due to this pandemic. अब इसमें ये बता रहा है कि जी ये पेंडेमिक हुआ है, इसके कारण कितने कितने country, one eighty six country affected हुए हैं, okay, one eighty six country affected हुए हैं due to this pandemic. Okay, next देखते हैं, in response to significant demand many online learning platforms are offering free access to their services. So इस, इसके कारण क्या हो गया, जो ऑनलाइन लर्निंग की जो प्लेटफॉर्म्स की जो डिमांड है वो बढ़ गई है और वो फ्री ऑफर्स, फ्री एक्सेस दे रहे हैं, ठीक है, स्टूडेंट्स को, है like platform like Byju's and Unacademy, ठीक है। और research shows that on average students retain twenty-five to sixty percent more material when learning online compared to only eight and ten percent classroom. देखो ये क्या कह रहे हैं कि जब भी ऑनलाइन जो ये एजुकेशन आ गई, इसके कारण क्या हुआ है, इसके कारण क्या हुआ कि जो स्टूडेंट्स है वो अब अपने दिमाग में ट्वेंटी फाइव सिक्सटी परसेंट तक दिमाग में वो जो जो अपने पढ़ रहे हैं वो दिमाग में रख रहे हैं, in comparison to what, in comparison to offline education. So offline education में क्या है, कोई भी ग्राफिक्स नहीं होता, कोई भी विजुअलाइजेशन नहीं होता। सो जो स्टूडेंट्स को समझने में दिक्कत आती है तो उसे दिमाग में भी रिटेन रिटेंशन नहीं रहता इतना, रिटेन दिमाग में रहता नहीं है, रिटेंशन मतलब दिमाग में जो रहता नहीं है चीज़ें, ठीक है। So this is mostly due to the students being able to learn faster online. So इससे क्या हो रहा है कि वो जल्दी सीख रहा है, जल्दी सीख रहे हैं, online education है, ऑनलाइन विजुअल्स ग्राफिक्स के थ्रू तो जल्दी सीख भी रहा है, ठीक है। Online learning requires forty to sixty percent less time to learn than in a traditional classroom. जैसा कि आपको पता है वही चीज़ है, वही लाइन है, जो कि आपको ऑनलाइन ऑनलाइन लर्निंग से क्या फ़ायदा हो रहा है कि फोर्टी जितनी जल्दी चीज़ें उसमें सीख सकते हैं कम टाइम में, उसी कंपैरिजन में जो ऑफलाइन में ज़्यादा टाइम भी लगेगा और चीज़ें भी कम सीख पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। सो क्या रीज़न है? Because students can learn at their own pace, revise the concepts and as when they want. So actually देखो, अब ऑफलाइन एजुकेशन है तो ऑफलाइन एजुकेशन में कि आपको पता है कि टीचर, अब जैसे आप लेट हो गए, आप लेट आए, ठीक है, क्लासरूम में, तो टीचर तो पढ़ा चुके, अब वो तो अपने रिवाइंड और वो तो कर नहीं सकते। यही अपने को online education फ़ायदा है। बाय चांस इन केस अपने नहीं आ पाए, ओके, जैसे कोई डिले हो गया online education में, ठीक है, कोई काम पड़ गया, सो अपने उसको क्या करेंगे, उसको अपने डाउनलोड कर लेंगे, सो बाद में देख भी सकते हैं, सो रिवाइज रिवाइंड करके वापस देख भी सकते हैं उसको, ठीक है। तो ये एक बेनिफिट है online education का, कभी भी कहीं भी अपने उस चीज़ को देख सकते हैं, लेक्चर्स को ऑनलाइन, ठीक है। So online education has made flexible because learners have the freedom to study at suitable time. वही चीज़ सेम कि online education क्या है कि एक फ्लेक्सिबिलिटी दे दी अपने को, स्टूडेंट्स को, लर्नर्स को, कि वो कभी भी कहीं भी बैठ के उस चीज़ को याद कर सकते हैं सूटेबल टाइम में, कभी भी अपनी मर्जी से वो टाइम पे उसी चीज़ को याद भी कर सकते हैं। ठीक है, it is also true that learning is highly dependent on the individual motivation to learn. So ये क्या है कि देखो, अब जैसे आप क्लासरूम में हो और क्लासरूम में टीचर होते हैं, सो टीचर क्लासरूम में होंगे तो इससे क्या है कि अपने को अपना डिस्ट्रैक्शन तो हो नहीं सकता, बट ये उनका ध्यान ध्यान सब पे होगा। बट online education में ऐसा नहीं है, ये थोड़ा I think ये कह सकते हो आप कि डीमेरिट्स भी है, बट डीमेरिट्स में कहेंगे, बट ये कहेंगे कि online education है तो इसका मतलब क्या अपन डिस्ट्रैक्शन होगा। लाइक अपने सर पढ़ा रहे हैं तो वहाँ पे अब सर वर्चुअली पढ़ा रहे हैं, वो एक्चुअल में तो पढ़ा नहीं रहे वहाँ पर you know classroom में। सो उससे क्या है कि अपने जो डिस्ट्रैक्शन होगा इधर उधर, सो वो अपने मोटिवेशन, वो अपने पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है अपने मोटिवेशन में कि अपने पढ़ना चाहते हैं कि नहीं पढ़ना चाहते, ठीक है फ्रेंड्स। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। सो फ्रेंड्स, आपको ज़्यादा नहीं करना, जो जो मैं आपको ये लिखवाया, जितना भी आपको ये मैंने पढ़ाया है वो आप याद कर लें, ठीक है फ्रेंड्स। यही यही आपको ऐसे इसी टाइप का लिखना है, आप इसकी प्रैक्टिस कर लेना, बॉक्स वाली आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दी गई है, सो आप इस चीज़ों को याद कर लेना जितनी भी हैं online education. I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपको कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो आप कमेंट कर देना, ठीक है फ्रेंड्स। सो और मैं आपको वापस कहूँगा कि आज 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 या कल तक, आज रात तक या कल तक वो पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी। सो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Okay friends, so I think it's enough for today friends. So thank you so much and stay safe, stay home. Thank you, bye bye.